निश्चित समाकलन का video पार्ट फाइव देख रहे हैं। इससे पहले की video की लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में पड़ी है, वहाँ से जाकर देखें। देखिए ये बहुत आसान है। यहाँ पर एक बार इस लिमिट को भूल जाइए, क्या करो, केवल फंक्शन को देखो। फंक्शन क्या आपका यहाँ पर टू एक्स प्लस थ्री बटे five x square plus one है। इसका integration क्या होगा वो निकालो। इसको हम क्या लिख सकते हैं, देखो टू एक्स बटे five x square plus one d x plus three constant बाहर ले लें, डी एक्स बटे five x square plus one. इसकी बात करें तो इसको आप I one ले लो, इसको आई टू ले लो, यहाँ पे थ्री कांस्टेंट बाहर ले लो, यहाँ टू कांस्टेंट बाहर ले लो, ठीक है। Where I one integration of x बटे five x square plus one d x, I two is equal to integration of one by five x square plus one. अब यहाँ पे आपको क्या करना है, देखो इस फाइव को बाहर ले लेना है। तो फाइव को जब आप बाहर लेंगे, चलिए यहाँ पे करते हैं, तो अब I one बराबर लेने पर five x square plus one बराबर हमने टी मान लिया। इसका बहुत सारे डेरिवेटिव लेंगे तो देखिए एक्स स्क्वायर का डेरिवेटिव क्या होता है, टू एक्स होता है, और ये फाइव साथ में तो कितना आ गया, टेन आ गया, और वन कांस्टेंट जीरो हो गया। इस तरफ आएगा आपका d t by d x और डी एक्स आपका इस तरफ आ जाता है, यानी एक्स डी एक्स बराबर आ गया सर आपका डी टी बाई टेन। तो यहाँ पे I one बराबर आपका क्या बन गया, डी टी बाई जो टेन इसको बाहर ले लिया, ये आपका बन गया टी, यानी one by ten log mod of t. और टी का यहाँ पर मतलब क्या है आपका five x square plus one है, ये आ गया इसका integration. अब देखिए हम लेते हैं आई टू लेने पर, तो आई टू बराबर डी एक्स बटे five x square plus one है। नीचे जो आपका फाइव है इसको मैं बाहर ले लेता हूँ, अंदर क्या बचा x square plus one by five बचा। वन बाई फाइव को मैं क्या लिख सकता हूँ, One by under root five का स्क्वायर। ठीक है, कोई भी संख्या है उसको हम उसके अंडर रूट में लेके स्क्वायर के फॉर्म में लिख सकते हैं। अब देखिए इसका क्या आता है आपका, इसका integration ऐसा आता है टेन इनवर्स एक्स बट्टे आपका जो ए है, यहाँ पे ए यह है, देखिए मैं इसका फॉर्मूला लिख के दिखाऊंगा आपको, और इसके मल्टीप्लाई में आता है आपका वन बाई जो ए है, तो यहाँ पे जो अंडर रूट फाइव है ये आपको ऊपर आ जाएगा, नीचे कितना है फाइव, यह जो अंडर रूट फाइव बट्टे के बट्टे में यानी डिवाइड के डिवाइड में जो आपका संख्या होता है ऊपर आ जाता है, तो tan inverse under root five x बन गया। यहाँ पे जो फॉर्मूला मैंने काम में लिया वो मैं यहाँ पे आपको लिख के दिखा रहा हूँ। डी एक्स बटे x square plus a square बराबर आपका one by a tan inverse x by a होता है। अब देखो अंडर रूट फाइव से फाइव कितनी बार कटेगा, अंडर रूट फाइव बार कटेगा, तो ये आपकी वैल्यू आ गई। तो इन वैल्यू को कहाँ पे उठा के पुट कर दो, यहाँ पे एक में पुट कर दो। तो यहाँ लिखेंगे समीकरण एक से आपका, चलिए इसको हमने integration जैसा है वैसा लिखना है, फाइव एक्स प्लस बराबर फाइव एक्स स्क्वायर प्लस बटे फाइव स्क्वायर प्लस वन बराबर, देखिए I one का वैल्यू आपका कितना निकला है सर, ये निकला I one का वैल्यू कितना, one by ten log five x square plus one. ठीक है, यहाँ पे कितना है आपका five x square plus one है। देखो प्लस क्या है आपका थ्री मल्टीप्लाई आई टू, तो plus three multiply I two का ये आपका वैल्यू निकला है वन बाई अंडर फाइव, साथ में tan inverse under root five x है। अब ये आपका टू से कितनी बार कैंसिल आउट हो जाता है, फाइव टाइम कैंसिल आउट हो जाता है। तो देखिए ये तो आपका किसका वैल्यू आया है, इस फंक्शन का वैल्यू आया है। तो इस फंक्शन की लिमिट की बात करें तो यहाँ बात करेंगे, देखिए लिमिट की जीरो से one two x plus three बट्टे five x square plus one d x बराबर, यह जो इस फंक्शन का integration आया इसको ध्यान से देखो, one by five log mod of five x square plus one plus three by under root five tan inverse under root five x और इसकी हम लिमिट अब यहाँ लगाएंगे। देखो जो नीचे लिमिट आती है इसको हम लोअर लिमिट कहते हैं, जो ऊपर लिमिट आती है इसको अपर लिमिट कहते हैं। यहाँ पे लोअर लिमिट की वैल्यू जीरो है, अपर लिमिट की वैल्यू वन है। अब अगले स्टेप में क्या करते हैं, हम अपने अपर लिमिट की वैल्यू पुट करते हैं। तो देखिए यहाँ पे वन पुट करेंगे, आपका लोग यहाँ पे वन का स्क्वायर दोस्तों वन होता है, तो फाइव प्लस वन कितना सिक्स बन गया, tan inverse under root five बन गया। और फिर आपका माइनस जो नीचे का लिमिट होता है वो करना होता है, वन बाई फाइव लोग, देखो यहाँ पे ज़ीरो है नीचे की अपनी लोअर लिमिट, ठीक है। तो यहाँ हमने ज़ीरो पुट किया तो यह टर्म ज़ीरो हो गया, कितना आ गया वन आ गया। यहाँ x की जगह ज़ीरो पुट किया तो टेन इनवर्स ज़ीरो हो गया। अब log वन का वैल्यू भी ज़ीरो होता है, टेन इनवर्स ज़ीरो भी ज़ीरो होता है, यानी आपका ये टर्म पूरा ज़ीरो हो गया। तो फाइनल आपके पास क्या मिला, one by five log six plus three by under root five tan inverse under root five. देखिए अगला question आपको ये मिला है, तो यहाँ पे क्या करें, जो एक्स स्क्वायर है इसको टी मान लें, इस फंक्शन का integration करेंगे पहले। तो देखो आपका टू एक्स एक्स स्क्वायर का डेरिवेटिव और बराबर डी टी आ गया। आपको यहाँ x गुणा डी एक्स चाहिए तो बोथ साइड टू का डिवाइड करेंगे तो x D x बराबर डी टी बाई टू आ गया। तो यहाँ पे इस फंक्शन का integration क्या बन गया, e की पावर देखो एक्स स्क्वायर को आपने t माना है, x D x आ गया आपका डी टी बाई टू और जो वन बाई टू इसको हमने बाहर ले लिया। E की पावर t का integration दोस्तों आपका e की पावर t होता है और t का यहाँ पर मतलब क्या है एक्स स्क्वायर, ये इस फंक्शन का integration आ गया। तो इसीलिए i बराबर इस फंक्शन का integration क्या निकल कर आया है, ये निकल कर आया है आपका e की power x square multiply one by two. अब जो ये आपका फंक्शन है इसका लिमिट लगा लो, कांस्टेंट को बाहर रख दो, ठीक है। देखो e की पावर कितना है एक्स स्क्वायर, एक्स का वैल्यू कितना वन, वन का स्क्वायर दोस्तों वन ही होता है, माइनस ये कितनी लिमिट है आपकी जीरो, तो e की पावर जीरो आ गया, ठीक है। तो e की पावर जीरो, किसी भी संख्या की पावर जीरो कितना होता है आपका वन होता है, हमेशा ध्यान रखें। ओके, तो इसका है जो आपका बिल्कुल सिंपल सा आसान सा सोल्यूशन निकल कर आया है। ओके दोस्तों, नीचे कमेंट करें, video को लाइक करें, शेयर करें। अगले video में फिर मिलते हैं।